आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है सिद्धांत अग्निहोत्री, study iq पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम सिंगापुर की फिर से बात करेंगे। सिंगापुर पे मैंने बहुत सारे लेक्चर्स लिए हैं। ली कुआन यू की बायोग्राफी देखिएगा, 1963 से लेकर 1990 तक प्राइम मिनिस्टर है सिंगापुर। अगर ऐसा लीडर हो जाए तो देश ना उसका उद्धार ही हो जाए। पूरे सिंगापुर को बदल के रख दिया उन्होंने, पूरे सिंगापुर को बदल के रख दिया। सिंगापुर का, मॉडर्न सिंगापुर का उनको फादर भी बोला जाता है। शानदार ली कुआन यू की बायोग्राफी देखिएगा। तो सिंगापुर का जो Street Hawker Culture है उसको UNESCO intangible heritage में शामिल किया गया है। ये देख सकते हैं ना, ये Street Hawker Culture. अब देखिए intangible heritage मतलब क्या, भाई सालों से ये चली आ रही है। मैं आपको बताऊंगा, कुछ फोटोज भी दिखाऊंगा कि पहले ये कितने गरीब हुआ करते थे। सिंगापुर के पास कुछ नहीं था ना भाई, सिंगापुर तो एक आइलैंड है, उसके पास क्या कुछ होगा, लेकिन वो पूरा बदल गया है। One of the most developed economy Singapore. चलो आगे बढ़ते हैं। UPSC के स्मार्ट कोर्सेज आते हैं, study iq का ऐप डाउनलोड करें और अब हमने Test Series भी लॉन्च कर दी है। इंस्टा पे मैं आ गया हूं, रात 8 से 10 बजे तक मैं सारी क्वेरीज आंसर करता हूं। तो देखिए सिंगापुर की बात करें, ये आप देख सकते हैं, ये मलेशिया, बिल्कुल मलेशिया के नीचे सदर्न टिप पे आपको मिलेगा सिंगापुर, ठीक है। साउथ ईस्ट एशिया में आता है, बगल में इंडोनेशिया है, इधर आप चले जाएंगे तो साउथ चाइना सी आपको मिल जाएगा, स्ट्रेट ऑफ मलक्का मिल जाएगा, इधर चले जाएंगे तो भारत मिल जाएगा। तो सिंगापुर आपका ये रहा। अब देखिए दोस्तों, ये आप देख सकते हैं, ठीक है ना, सिंगापुर, ठीक है। यहां पे बिल्कुल कितना छोटा है सिंगापुर, आपको दिखेगा भी नहीं। ज्यादातर जो इसकी सिटीज है, मतलब अगर सिंगापुर की बात करें तो सब कोस्ट पे ही है। अब कोस्ट से आप समझ गए होंगे कि सिंगापुर जो है वो ब्रिटिश का पार्ट था। बिल्कुल थोड़ा सा हम सिंगापुर के बारे में पहले जान लेते हैं। देखिए सिंगापुर की बात करें तो इसमें बहुत सारे आइलैंड हैं। मेन आइलैंड है सिंगापुर, लेकिन टोटल 63 सैटेलाइट आइलैंड्स है, 63 आइलैंड से मिलके ये बना हुआ है। और जब से आजाद हुआ है सिंगापुर, पॉपुलेशन 25% से ज्यादा बढ़ गई है। कितने लोग रहते हैं यहां पे? 57 लाख, 5.7 मिलियन। अब 4 ऑफिशियल लैंग्वेज है सिंगापुर की, पता है कौन कौन सी? ध्यान दीजिएगा। पहली कौन सी होगी? डेफिनेटली इंग्लिश, क्योंकि इंग्लिश के ब्रिटिश एम्पायर के पास था ये। जो है, जिस एम्पायर ने जिस देश में रूल किया है उसका इफेक्ट पड़ता है। फिर मलेशिया के नीचे है तो मलाया, उसके बाद चाइना का इफेक्ट है तो चाइनीज। चौथी पता है क्या है? तमिल। 4 लैंग्वेजेस हैं और इंग्लिश जो है वो सबसे मेन है। अब दोस्तों सिंगापुर की अगर बात करें तो रिलीजन भी बड़ा डाइवर्स है। सबसे ज्यादा यहां पे 33% के पास यहां पे बुद्धिज्म है, 19% के लगभग क्रिश्चियनिटी है, उन्नीस परसेंट कोई रिलीजन को नहीं मानते हैं, चौदह परसेंट इस्लाम है, पांच परसेंट हिंदुइज्म है, छह परसेंट अदर है। तो आप देख सकते हैं डाइवर्सिटी कितनी है। अब सिंगापुर की बात करें तो आपको पता ही है कि नाइनटीन्थ सेंचुरी में यह पूरा का पूरा एरिया ब्रिटेन के पास हो गया। फिर वर्ल्ड वॉर टू में जब जापान ने एक्सपैंड किया तो सिंगापुर जापान के पास चला गया। सब मैंने कवर किया है, आप देख लीजिएगा ली कुआन यू की बायोग्राफी। और उसके बाद अल्टीमेटली जब जापान ने सरेंडर किया 1945 में, तो फिर से ये ब्रिटेन के पास आया और 1960 आते आते इंडिपेंडेंस मिली, आजादी मिली सिंगापुर को। लेकिन जब सिंगापुर को आजादी मिली, बहुत बुरी हालत थी सिंगापुर की। लोगों के पास खाने के लिए पैसा नहीं था, कोई नदी तो है नहीं, आइलैंड है, क्या करेंगे। दंगे हुए थे, कितने लोगों को मार दिया गया था। और तब आए ली कुआन यू, एक ऐसे लीडर जिन्होंने इस देश को बदल के रख दिया। स्पीच सुनिएगा, एक स्पीच में ली कुआन यू ने बोला है, जब बहुत सारे दंगे हुए, काफी लोग मारे जा रहे थे, तब एक स्पीच में ली कुआन यू ने बोला था कि ये जो लोग कर रहे हैं ना दंगे, ये कायर हैं जो कमजोरों को मार रहे हैं। और उसके बाद ली कुआन यू ऐसा उठे, पूरे सिंगापुर को बदल में रख दिया, बदल के रख दिया। एजुकेशन रिफॉर्म्स लेके आए, इंडस्ट्रीज लेके आए, पॉलिसी जो है कमाल की बनाई। सिंगापुर में दुनिया का सबसे, हर जगह सिंगापुर की बात करें तो भर भर के यहां पे इन्वेस्टमेंट होता है, दुनिया भर के लोग सिंगापुर में जाते हैं, इतना ज्यादा डेवलप्ड है सिंगापुर। नाइन्थ है UN development, human development index में it ranked ninth, ninth rank है। पीपीपी की बात करें, GDP per capita PPP, in terms of PPP तो सेकंड हाईएस्ट जीडीपी है। Only country in Asia with A A A sovereign rating मिली है। जब आप इन्वेस्टमेंट करेंगे ना तो रेटिंग्स देखते हैं, ट्रिपल ए रेटिंग मिली हुई है, ठीक है। Health care, education, quality of life, personal safety, housing, शानदार काम किया है। और इतना गरीब देश था कि आप देखिए इनके बारे में पढ़िए, सिंगापुर के बारे में। यूनिटरी पार्लियामेंट रिपब्लिक है, लेकिन गजब। फाउंडिंग मेंबर ऑफ आसियान भी है, एपेक का हिस्सा है। तो कहने का मतलब यह है कि सिंगापुर ने शानदार काम किया। आप देखिए ये कितने गरीब हैं, ये नाइनटीन उन्नीस सौ साठ की तस्वीरें हैं और उस समय का मार्केट जो है वो ऐसा दिखता था सिंगापुर में। कितने गरीब हैं। अब देखिए, ये देखिए यहां से सीधा ट्रांजिशन देख रहे हैं ना कितने, ये देखिए यहां पे लोग बैठे हुए एंजॉय कर रहे हैं। और देखेंगे ये देखिए, ठीक है, ये सिंगापुर का मार्केट है। तो कहां से इन्होंने कितनी मेहनत की है यहां तक आते हुए, शानदार, हैट्स ऑफ टू सिंगापुर। तो आप सिंगापुर के बारे में हमने थोड़ा जान लिया। तो सिंगापुर जो है, यहां का जो सबसे बड़ा अट्रैक्शन है street hawker culture, इसको intangible cultural heritage by the UNESCO ये घोषित कर दिया है। अब दोस्तों intangible cultural heritage के बारे में जान लीजिए। सबसे पहले तो योगा हो गया, म्यूजिक जमैका, फिनलैंड का सोना कल्चर हो गया, टर्की का जो विसल्ड लैंग्वेज है, ये सब जो है, बताइए टर्की में एक विसल्ड लैंग्वेज है, सीटी बजा के बात करते हैं, ये सब जो है intangible cultural heritage का पार्ट है। तो सबसे पहले तो हम इसके बारे में जान लेते हैं। देखो, वैसे तो इनटैंजिबल का मतलब होता है जिसको छुआ ना जा सके, जो अपने आप में ही यूनिक हो। इनटैंजिबल कल्चरल, अब कल्चरल क्या है? मतलब वो चीज जो सालों से चली आ रही है। तो अगर UNESCO की कल्चरल मतलब intangible cultural heritage की बात करें तो इसमें कोई भी ऐसी नॉलेज हो या स्किल हो जो UNESCO कंसिडर करे कि cultural heritage का पार्ट है। ये बहुत टाइम से, अब जैसे इनका जो स्ट्रीट हॉकिंग कल्चर है वो बहुत टाइम से है। स्ट्रीट hawker आप समझते हैं ना, जो गलियों में जो आप होते हैं ना कि जो गलियों में लोग दुकान लगाए रहते हैं, रेडी वाले, जो स्ट्रीट हॉकर्स भी आपके यहाँ निकलते होंगे, सब्जी वाले हो गए और जो ठेले वाले हो गए, ये सब स्ट्रीट hawker हैं। तो ये जो स्ट्रीट hawker कल्चर है ये सिंगापुर में बहुत टाइम से चलता आ रहा है। अभी हम थोड़ी सी एक हिस्ट्री भी देखेंगे इसकी। तो cultural heritage UNESCO तभी इसको cultural heritage कंसिडर करेगा जब इस, इसका इतिहास बहुत ज्यादा पुराना हो। अब इसमें बहुत कुछ आ सकता है, आर्टिफैक्ट्स आ, आ सकते हैं, इसमें इंटेलेक्चुअल वेल्थ आ सकती है, हिस्टोरिक प्लेसेस आ सकती है, monuments, in fact non physical intellectual wealth भी हो सकती है, जैसे कस्टम्स, बिलीफ, कुछ मानते हैं। जैसे अब देखिए टर्की की जो विसल लैंग्वेज है, ठीक है, वो कोई बिल्डिंग तो है नहीं, लेकिन वो बहुत टाइम से चलती आ रही है। तो इसमें नॉन फिजिकल इंटेलेक्चुअल वेल्थ भी आ जाती है। कोई स्टोरी है, फॉकलोर, कोई बिलीफ है, किसी चीज में हम विश्वास करते हैं, कोई ट्रेडिशन है, जैसे भारत का योगा, कोई लैंग्वेज है, वो सब इसमें आ जाती हैं। तो intangible cultural heritage की बात करें, it is considered by the member states of UNESCO, ठीक है, और ये जो इंटेंजिबल एस्पेक्ट ऑफ कल्चर इसी पे ही फोकस करता है। अब दोस्तों अगर हम इसकी बात करें या इनफैक्ट भारत की बात करें तो भारत में, भारत में भी हम देखते हैं कि काफी intangible cultural heritage है। भारत में योगा है, भारत में, भारत में वैदिक चांटिंग है, रामलीला है जो रामायण परफॉर्म होती है ना, रामायण में रामलीला, ठीक है, फिर कुटियाट्टम है, संस्कृत थिएटर जो है, रमन है, लैंग्वेज है ये एक तरीके से, छाऊ डांस है, बुद्धिस्ट चांटिंग ऑफ लद्दाख, मतलब भारत में 12-13 जो है योगा और कुंभ मेला भी, नवरोज भी, ये सब intangible cultural heritage में आता है, UNESCO ने जो दिया है। तो ये है। अब हम सिंगापुर की बात करते हैं। देखिए स्ट्रीट हॉकिंग की बात करें तो ये जो स्टॉल्स हैं, टूरिज्म बहुत ज्यादा है सिंगापुर में, काफी टूरिस्ट आते हैं। इन्वेस्टमेंट तो एक अलग बात है, लोग यहाँ पे जॉब तो करते हैं, लेकिन टूरिज्म भी बहुत ज्यादा है, बहुत खूबसूरत है सिंगापुर। तो ये जो hawker स्टॉल्स है ना, यहाँ पे लोग जाते हैं, खाते पीते हैं, एंजॉय करते हैं। रात में तो नजारा ही अलग होता है। मैं यार एक वीडियो देख रहा था, वो वियतनाम का था कि नहीं, थाईलैंड का था, यस थाईलैंड का था। यार वहां पे क्या था ना, लोगों ने ठेले लगाए हुए थे, मतलब वहां की भी स्ट्रीट हॉकिंग जो है बहुत मशहूर है। थाईलैंड अपनी नाइट लाइफ के लिए जाना जाता है, स्ट्रीट हॉकिंग के लिए जाना जाता है। टिड्डे बेच रहे थे वो, टिड्डे हो गए, बिच्छू हो गए और पता नहीं अजीबो गरीब कीड़े मकोड़े बेच रहे थे। और एक वहां पे आया और उसने बोला कि मुझे टिड्डा चाहिए, और वो बहुत बड़ा था, उसको फ्राई करके उसको दिया, और जब उसने खाया तो उससे खाया ही नहीं गया क्योंकि उसको आदत नहीं है। यार हम बेकार में यहां पे इतने टिड्डों को मार देते, वहीं बेचाया करें, ये तो एक स्टार्टअप हो गया है कि नहीं। लेकिन बड़ा अजीब लगा, बिच्छू है, बिच्छू को लोग तल के खा रहे हैं। तो मतलब एकदम, मतलब मुझे पता था ये चीज, लेकिन जब देखा तो बड़ा अजीब लगा काफी। ये हालांकि काफी ये सब वायरल भी होता है। तो ये जो hawker स्टॉल्स हैं ये ह्यूज टूरिस्ट अट्रैक्शन है। तो यहाँ पे मिलियंस ऑफ टूरिस्ट आते हैं। लेमाक हो गया, चिली क्रैब, अब देखिए ये कछुआ, कछुआ कह रहा हूँ, केकड़ा जो हो गया, ठीक है, केकड़े में मिर्ची डाल के खाओ, अरे बाप रे मैं तो वेजिटेरियन हूँ वैसे। लक्सा हो गया, रोटी पराठा हो गया, काया टोस्ट हो गया, ये सब जो है यहाँ पे खाया जाता है। देखिए नॉनवेज यहाँ पे बहुत मिलेगा, सी फूड बहुत मिलेगा, कोस्टल कंट्री है तो सी फूड मिलेगा ही मिलेगा। तो ये जो हॉकर्स हैं, they are the representative of Singapore multiculturalism. यहां पे मल्टी कल्चर है। अभी मैंने बताया ना कि सिंगापुर काफी डाइवर्स कंट्री है, बहुत ही सस्ते में खाना और कमाल का खाना। इनफैक्ट चाइना मलाया तो ठीक ही है, तमिल भी ऑफिशियल लैंग्वेज है। अरे तो भैया इंडिया को कैसे छोड़ दें, इडली डोसा भी मिल जाएगा आपको, इंडियन ओरिजिन का खाना भी यहां पे आपको मिलेगा, हर तरीके के फूड आपको यहां पे मिलेंगे। तो हर जगह से लोग आते हैं, पूरी दुनिया से लोग आते हैं। और सिंगापुर सरकारी वेबसाइट के हिसाब से कि इन्होंने, देखिए आपको UNESCO में अगर कोई भी intangible cultural heritage हो गया या UNESCO वर्ल्ड हेरिटेज साइट हो गया तो आपको सबमिट करना पड़ता है। जैसे जयपुर को जब वर्ल्ड हेरिटेज साइट का तबका तमगा मिला था, मतलब ये स्टेटस दिया था, तो उसने ये प्रपोजल सबमिट किया था। जयपुर राजस्थान की कैपिटल है, शहर को ही वर्ल्ड UNESCO हेरिटेज साइट मिला हुआ है, तो जयपुर ने सबमिट किया। तो UNESCO कोई भी स्टेटस देता है तो उसके लिए आपको प्रपोजल सबमिट करना पड़ता है, वो सरकार करेगी। तो UNESCO की जो रिप्रेजेंटेटिव लिस्ट है intangible cultural heritage of humanity, इसमें 10 में से 9 सिंगापुरियंस ने ये बिल्कुल माना कि स्ट्रीट hawker जो है, ये जो कल्चर है, ये नेशनल आइडेंटिटी का पार्ट है। तो नेशनल आइडेंटिटी का पार्ट है तो बात ही खत्म। UNESCO ने इसको एक्सेप्ट किया और फिर UNESCO intangible heritage साइट में इसको इंक्लूड किया। ये मेरा टेलीग्राम चैनल है, ये इंटेंजिबल साइट में नहीं जाएगा। 12,300 सब्सक्राइबर है तो यही ज्वाइन करें। तो अब आप थोड़ा सा हिस्ट्री देख लीजिए। देखिए फूड, street food कल्चर से ही तो हमारा ये बड़े बड़े रेस्टोरेंट हैं, ये सब कहाँ से, street food से ही तो आए हैं ना। पहले तो गलियों में ही खाना मिलता था, छोटी छोटी स्टॉल्स होती थी, बड़े रेस्टोरेंट तो होते नहीं थे। तो ये 1800 से हम इसको ट्रैक कर सकते हैं। देखिए कैसे, पहले यहाँ पे कुछ नहीं था, लेकिन जब ब्रिटिश एम्पायर आया तो ब्रिटिश एम्पायर तो एक्सपैंड कर रहा था, उसके लिए तो ये सब कोस्ट बड़े इंपॉर्टेंट थे। तो ब्रिटिश एम्पायर ने क्या किया, इनफैक्ट भारत में भी अगर आप देखें, आप अर्बनाइजेशन पढ़िएगा, अर्बनाइजेशन मतलब शहरीकरण बड़ा इंपॉर्टेंट पार्ट रहा है। तो ब्रिटिश एम्पायर में जो कोस्ट के टाउन, टाउन थे ना, उनको आ, काफी डेवलप किया। मतलब जहां ब्रिटिशर रहते, रहते थे, स्पेशली जो कोस्टल टाउन्स थे, बहुत ज्यादा डेवलप किया। तो नाइनटीन सेंचुरी में ही हम देखते हैं कि सिंगापुर बहुत important, it it became the important hub of British empire. अब वो यूरोप का पूरा कल्चर लेके आए। तो भाई ये ब्रिटिश एम्पायर जो है ये खाना भी खाएंगे, तो फूड कल्चर, स्ट्रीट हॉकिंग तब से लेकर अभी तक फेमस है और तब से ये चलता चला आ रहा है हर जगह से, चाहे चाइना हो गया। देखिए तमिल अगर यहाँ की ऑफिशियल लैंग्वेज है, इंडियंस बहुत जगह माइग्रेट किए। क्यों माइग्रेट किए? क्योंकि ब्रिटिश एम्पायर को ना लेबर्स की जरूरत थी। जैसे मलेशिया हो गया, मलेशिया में भी आपको इंडियंस बहुत ज्यादा मिलेंगे। इंडोनेशिया हो गया, वहां तो इंडोनेशिया पे तो आप सुकर्णो की बायोग्राफी देखिएगा, इंडोनेशिया में तो मतलब समझ लीजिए कि वहां तो रामायण जो है, रामलीला बड़ा इंपॉर्टेंट पार्ट है उनके कल्चर का, ठीक है। तो इंडोनेशिया हो गया और मतलब बहुत सारे देश हो गए जो साउथ साउथ ईस्ट है ना, वहां पे इंडियन माइग्रेट करते थे। अब इंडियन माइग्रेट क्यों करेंगे? ये ज्यादातर लेबर्स थे, ठीक है ना, ये ज्यादातर इंडेंचर्ड लेबर्स थे। मतलब ये लेबर थे क्योंकि ब्रिटिशर भाई एक्सपैंड कर रहा था, खेती कर रहा था और एक तरीके से जो बिजनेस है वो बढ़ा रहा था, तो उसके लिए लेबर्स की जरूरत थी। तो वो लेबर्स कहां से आते थे? भारत से। तो इसीलिए बहुत सारे लोग जो हैं वो इन साउथ ईस्ट एशियन कंट्रीज में जाते थे भारत से। तो immigrants from all across the region, जैसे चाइना हो गया, इंडिया हो गया, मलेशिया हो गया, मलेशिया से तो खैर बॉर्डर ही शेयर है तो, तो जाएगा ही जाएगा। तो ये एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज के लिए यहाँ पे आ गए। सिंपल सी बात है भाई, ये देखो स्ट्रीट हॉकिंग कल्चर बहुत बढ़िया है। अब उस समय कोई कैपिटलिज्म तो था नहीं, ठीक है। तो अब हम ये देख रहे हैं कि एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटी आपको कहां से मिलेगी, तो खेती करो या अगर कोई भी नई अपॉर्चुनिटी मिल रही है उसको में कूद जाओ। और खाने का बिजनेस तो कभी बंद होने वाला है ही नहीं, लोग हमेशा खाते रहेंगे। खाने और शादियों का बिजनेस कभी बंद नहीं होने वाला है। तो ये सिटी की पार्ट ऑफ द लाइफ बना। फिर उसके बाद आपको पता ही 1965 में सिंगापुर आजाद हो गया और उन्नीस सौ नाइनटीन सिक्सटी एट में अब जो ये स्ट्रीट hawker जो बहुत टाइम से थे, सरकार ने इनको लाइसेंस देना शुरू कर दिया। और उसके बाद देखिए, आप देखिए ली कुआन यू समय प्राइम मिनिस्टर हैं, स्पेशली बिल्ट hawker सेंटर्स ये बना दिया। बहुत लोग बोलेंगे सर इसलिए डेवलप हुआ है, छोटा शहर था। अरे छोटा शहर था, आप ये भी तो देखो छोटे शहर के हिसाब से, मतलब सिंगापुर के हिसाब से पॉपुलेशन कितनी ज्यादा है यहाँ की, है कि नहीं? सत्तावन से साठ लाख लोग यहाँ पे रहते हैं। तो पॉपुलेशन के हिसाब से अगर आप देखो, और सिंगापुर की ऐसी ज्योग्राफी है कि डेवलप करना बड़ा मुश्किल है, लेकिन ली कुआन यू ने किया ये। तो ये जो हॉकर्स थे, हॉकिंग सेंटर्स थे, इनको लाइसेंस मिला। अब जब लाइसेंस मिला तब हम ये देखते हैं कि बहुत सारे स्टेप्स लिए गए ताकि hawker कल्चर को अलाइव किया जा सके। क्योंकि भाई बढ़ते जमाने के बाद बड़ी बड़ी बिल्डिंग्स जैसे जैसे बनने लगती हैं, ये सब कल्चर जो है ना वो धुंधले होने लगते हैं। लेकिन सिंगापुर ने ये होने नहीं दिया। तो इन इंक्यूबेशन स्टॉल प्रोग्राम जो हो गया, उसके बाद हॉकर्स डेवलपमेंट प्रोग्राम। अब देखिए ये अपने कल्चर को बनाने के लिए कितनी मेहनत की है, ये सारे प्रोग्राम्स जो है वो चलाए ताकि प्रोडक्टिविटी जो है वो दुगनी हो सके, ठीक है। और अब आप देखिए intangible cultural heritage में आ गया है, अब दुगने टूरिस्ट आएंगे यहाँ पे।
तो सिंगापुर का जो street food है पूरी दुनिया में यहां पे आपको फैंस मिलेंगे। 2016 का जो चाइना टाउन का फैन hawker चैन है, मतलब ये, ये सोया सॉस चिकन राइस और रोस्टेड पोर्क नूडल्स, अरे बाप रे, ये पहला इस hawker बना था जिसको मिचलिन स्टार अवार्ड मिला था, है ना। और बहुत सारे ऐसे स्टॉल्स हैं सिंगापुर में जो ये रिकॉग्निशन ले चुके हैं, यानी कि खाने के लिए भी आपको अवार्ड मिल रहा है। अब, अब देखिए, बहुत कुछ होने के बावजूद भी ये, ये जो कल्चर है ना स्ट्रगल कर रहा है, क्योंकि ज्यादा जो यंग लोग हैं वो भाई खाना क्यों बनाएंगे, वो कोई और एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटी ढूंढेंगे, ठीक है ना। क्योंकि स्ट्रॉन्ग स्ट्रीट हॉकिंग में क्या है कि आपको दिन भर काम करना पड़ेगा, कॉस्ट भी ज्यादा हो रही है, भैया खाने में बहुत ज्यादा पैसा लगता है, है कि नहीं। मेरा एक दोस्त बोला था भाई खाने का चैनल बना ले, हमने कहा बना लो बिल्कुल, लेकिन तभी बनाओ जब तुम्हारे पास अच्छा खासा पैसा हो, क्योंकि तुमको डिशेस दिखानी पड़ेंगी। तो वही मैं बता रहा हूं कि अगर आप बात करते हैं स्ट्रीट हॉकिंग में तो पैसा भी है और टाइम भी ज्यादा है। और कोविड नाइनटीन में तो आप पूरी सिंगापुर में टूरिज्म बहुत फेमस है, टूरिज्म सबसे ज्यादा इंपैक्ट हुआ है और ग्लोबल फूड और हॉस्पिटैलिटी इंडस्ट्री को बहुत ज्यादा ब्लो ये लगा है, ठीक है। तो इसीलिए भले ही बहुत गजब का कल्चर है लेकिन स्ट्रगल कर रहा है। अगर हम इसको कंक्लूड करें तो आप इतना समझिए, UNESCO ने जो ये स्टेटस दिया है it is very much motivating for these street hawker. खुश रहिए, पढ़ते रहिए। This is Siddhant Agnihotri signing off.